तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ बहुत ही कमाल के एक अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आप samsung galaxy को यूज कर रहे हैं बहुत टाइम से तो आपको पता होगा samsung galaxy में एक खुद का ब्राउजर मिलता है जिसका नाम है internet browser, Samsung internet browser. उसके साथ साथ एक और इंटरनेट ब्राउजर होता है samsung internet browser beta, जो कि एक टेस्टिंग वर्जन होता है। इसको आपको गैलेक्सी स्टोर से या फिर गूगल प्ले स्टोर से आपको उसको डाउनलोड करना रहता है, यह samsung का ऑफिशियली रहता है। अब इसके अंदर एक नया अपडेट आया, नए अपडेट के साथ कमाल के नए फीचर उसमें एड ऑन किए गए जो कि बहुत ही अच्छे हैं। क्या ये फीचर है, कैसे यूज करेंगे, सारी डिटेल मैं आपको आगे बताने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे मिले और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी फॉलो कर लेना। चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ samsung internet browser के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ जाना है अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको अपडेट्स वाले सेक्शन में चले जाना है। एंड then आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक samsung internet browser में एक नया अपडेट यहाँ पर आपको मिलता हुआ दिख रहा है। नीचे की तरफ आएंगे तो आप देखेंगे इस अपडेट को रोल आउट किया गया है 19 अगस्त को और इसका वर्जन नंबर है two seven point zero zero point three nine, जिसको रोल आउट करते हैं धीरे धीरे सभी मोबाइलों पे आ जाता है। ये वन फिफ्टी नाइन एम बी का ये अपडेट है। अब बात करें इसमें नए नए चेंजेस क्या किए गए हैं। अब जब तक मैं इसको अपडेट कर लेता हूँ, यहाँ पर आप देखेंगे क्या नया चेंजेस किया, support the internet setting search. अब आपको सबसे अच्छा ये फीचर दिए दिया गया है, आप सब डायरेक्टली इंटरनेट सेटिंग को सर्च कर सकते हैं अपने स्क्रीन के अंदर। मतलब कि जहां पर सर्च का ऑप्शन आता है ना, वहां पर आप इंटरनेट सेटिंग के ऑप्शन को सर्च कर सकते हैं या ब्राउजर की जो भी सेटिंग्स है आप उसके अंदर सर्च कर सकते हैं ताकि आप इजीली उसको मैनेज कर सकें या क्विकली उसको मैनेज कर सकें। साथ में एक यहाँ पर एक प्रोटेक्शन दे दिया गया है कि अगर आपको इस डेटा को सिंक्रोनाइज करते हैं, end to end encryption apply होगा उसके अंदर और आपका डेटा वहाँ पर सेव रहने वाला है। मतलब होता ना कि आपने कोई दूसरे डिवाइस में चला रहे हो तो आप सिंक्रोनाइजेशन कर रहे हैं तो आपका डेटा यहाँ पर एंड टू एंड वो लेने वाला है स्क्रिप्टेड। और साथ में तो ये लास्ट फीचर है, remove the option to change the scroll bar position and hide the scroll bar. तो स्क्रॉल बार का जो पोजीशन है आप उसको पहले मूव ऑन कर सकते थे, अब उसकी पोजीशन चेंज कर सकते थे, तो वहाँ पर आपको एक ऑप्शन दे दिया गया है कि आप वहाँ पर आप चेंज नहीं कर पाएंगे और स्क्रॉल बार को भी हाइड नहीं कर पाएंगे। तो ये यहाँ पर ऑप्शन एड ऑन किया गया। अब कहाँ मिलेगा, कैसे यूज़ करते हैं वो उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर इसको मैंने ऑन कर लिया। सबसे पहला जो फीचर था कि आप यहाँ पर सेटिंग को सर्च कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ थ्री डॉट्स पे जाना है, यहाँ जाएंगे सेटिंग्स पे, तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर इंटरनेट सेटिंग को यहाँ पर सर्च करने का ऑप्शन दे दिया गया है। यहाँ पर आपको जिस चीज़ के बारे में सर्च करना है आपको उस सेटिंग को यहाँ पर लिख लेना है, वो सेटिंग की सारी डिटेल आपको यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो ये सबसे पहला यहाँ पर चेंजेस दिया गया है ताकि आप इजीली उसको यूज़ कर सकें। तो सबसे पहला चेंजेस यही था। उसके बाद बात करें सेकंड चेंजेस की, जो कि था one U I six point one में आपको इनहांस एक्सपीरियंस मिल जाएगा या बोलेंगे एंड टू एंड इनक्रिप्टेड मिल जाएगा फीचर। तो ये ऑटोमेटिक बैकग्राउंड में काम करेगा, उसमें आपको कुछ नहीं करना है, वो ऑटोमेटिक काम करेगा। उसके बाद जो थर्ड फीचर था कि स्क्रॉलिंग वाला ऑप्शन वहाँ पर हटा दिया गया है। तो स्क्रॉलिंग वाला ऑप्शन क्या होता है पहले तो मैं आपको बता दूं। लाइक मैं यहाँ पर आ गया होम पेज पे और मैंने यहाँ पर गूगल पे ही गूगल सर्च कर लिया, ठीक है।
यस, कुछ भी मैंने सर्च कर लिया तो आप देखेंगे ये जो ऑप्शन दिख रहा है ना यहाँ पर ऊपर नीचे करने वाला, आप देख रहे होंगे ये ऊपर नीचे करने वाला जो टगल वाला ऑप्शन आता है ना, इसको ही स्क्रॉलर कहते हैं। तो इससे रिलेटेड यहाँ पर कुछ ऑप्शन को वहाँ पर हटा दिया गया है। तो यहाँ जाएंगे, यहाँ जाने के बाद सेटिंग्स पे जाएंगे, सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर जाएंगे वेब एंड स्क्रॉलिंग में। तो यहाँ पर आपको स्क्रॉलिंग का ऑप्शन जो था ना, यहाँ पर आपको रिमूव करने का ऑप्शन पहले दे रहे थे, अब वो हटा दिया गया है, आप उसको रिमूव नहीं कर सकते। और हाइड करने वाला ऑप्शन भी वहाँ पर उन्होंने उसको हटा दिया है। तो यही नया फीचर इसमें एड ऑन किया गया है स्क्रॉलर वाला, ताकि आप उसको स्क्रॉलिंग को ऑफ ना कर सकें। ठीक है, ये ऑप्शन दे दिया गया। अगर आपको यहाँ पर नहीं मिल पा रहा है, लाइक मुझे यहाँ पर कुछ नया कुछ सर्च करके वो कुछ करना है, यहाँ पर मान लो बैकग्राउंड डेटा को एक्सेस को बंद करना है, तो आप यहाँ पर ऐसा लिख लिख के इसको सर्च कर सकते हैं। तो यही कमाल के फीचर्स थे जो कि इसके अंदर ऐड ऑन किए गए। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी नए अपडेट्स के लिए चैनल को जरूर Subscribe करिएगा। Thank you so much. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like जरूर करें, और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो मैं डिसलाइक हो सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे मिले, और हो सके मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पे भी फॉलो कर लेना। Thank you so much.